मध्यप्रदेश के मुरैना जिले के झुंडपुरा नगर के प्राचीन देवस्थान संकट मोचन गटा वाले हनुमान जी के मंदिर पर भागवत कथा का आयोजन किया जा रहा है। इसमें व्यासपीठ पर विराजमान कथावाचक आचार्य ऋषिराज शुक्ला जी ने अपने मुखारविंद से श्रोताओं को प्रसंग में सुनाया कि इंद्र को अपनी सत्ता और शक्ति का घमंड हो गया था और उसका घमंड दूर करने के लिए भगवान ने ब्रजमंडल में इंद्र की पूजा को बंद कर गोवर्धन की पूजा शुरू करा दी। इससे क्रोधित होकर इंद्र ने भारी बरसात कराई। ऐसे लोगों को बचाने के लिए भगवान श्री कृष्ण ने कनिष्ठा उंगली पर गोवर्धन पर्वत को उठा लिया। सात दिनों के बाद इंद्र को अपनी भूल का एहसास हुआ और क्षमा याचना करते हुए श्री कृष्ण जी के चरणों में गिर पड़ा। कथा के दौरान भगवान श्री कृष्ण की लीलाओं की झांकी सजाई गई। जब से लेकर आज तक भगवान के गोवर्धन पर्वत के रूप में पूजा की जाती है और जो भगवान को भक्तिभाव से श्रद्धापूर्वक भजते हैं, उनके कष्टों के निवारण हेतु स्वयं धरती पर अवतरित होकर अनेक लीलाएं करते हैं। इससे पूर्व भगवान बालकृष्ण की विभिन्न लीलाओं, जिसमें बकासुर वध, ब्रह्मा के साथ लीला, गौचारण, काली देह में कालिया नाग को नाथना सहित लीलाओं का विस्तार से वर्णन किया। साथ ही भजन संगीत में समा बांधा, जिसमें श्रोता झूम उठे। कथा व्यास ऋषिराज शुक्ला ने श्रीमद् भागवत कथा में रोचक प्रसंग, सत्संग कथा का विस्तार से वर्णन सहित भजन कीर्तन से समा बांध दिया, जिससे श्रोता झूम उठे। वहीं आपको बता दें कि भगवान के नख से सिख तक का रूप सौंदर्य का भावपूर्ण रूप से सुंदर वर्णन किया गया। गिरीश बुधोलिया, ब्रजेश मरैया, कमलेश व्यास, कमल शर्मा, कैलाशी बुधोलिया, हिमांशु शुक्ला, हरिशंकर ओझा मंच पर उपस्थित रहे। मुरैना से गौरव गौड़ की रिपोर्ट।